नमस्कार दोस्तों, currentjob यूट्यूब चैनल में आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है दोस्तों। दोस्तों आज के वीडियो में मैं बात करने वाला हूं CRPF paramedical का जो वैकेंसी आई थी दोस्तों सात सौ नवासी पदों पे, जिसका फिजिकल हो चुका है दोस्तों, एग्ज़ाम भी हो चुका है। अब रहा बात क्या इसका रिजल्ट कब तक आएगा, इसका कट ऑफ क्या रहने वाला है और इसके बाद जो आपका होगा ट्रेड टेस्ट उसमें क्या होने वाला है, तो मैं आपको सभी कुछ बताऊंगा। आप वीडियो में बने रहें। चलिए आगे बात करते हैं दोस्तों। उससे पहले जो भी भाई मेरे चैनल पे नए आए हैं, आप लोग चैनल को ज़रूर subscribe कर लीजिए और बेल आइकन ज़रूर दबा लीजिए दोस्तों, और दोस्तों को शेयर ज़रूर करें, क्योंकि आप ही लोग के लिए मैं इतना मेहनत से वीडियो बनाता हूं। तो आप लोग का भी फ़र्ज़ बनता है कि अपना भाई को आप लोग सपोर्ट करें। चलिए दोस्तों अब आगे बात करते हैं क्या इसका कट ऑफ रहने वाला है। तो दोस्तों मैं आपको बता दूं, इसका कट ऑफ जो है साठ सत्तर बहुत हो गया, ठीक है। जो भी भाई पचास साठ एकदम सही करके आए हैं, हंड्रेड परसेंट उसका रिजल्ट होगा। आप लोग ज़्यादा टेंशन नहीं लीजिए, ठीक है। अब रहा बात दोस्तों कि आपका रिजल्ट कब तक आने की संभावना है, तो दोस्तों रिजल्ट भी जो है आपका बहुत जल्द आने की संभावना है, क्योंकि बहुत जल्द आपका आंसर की दे दिया गया है, आप लोग को पता ही होगा। तो दोस्तों रिजल्ट भी जो है आपका बहुत जल्द आने वाला है। अब दोस्तों बात करते हैं कि ट्रेड टेस्ट में आपका क्या-क्या होने वाला है। उससे पहले दोस्तों अगर आपको वीडियो अच्छा लग रहा होगा तो लाइक कमेंट आप लोग ज़रूर करें, और आप लोग ज़रूर कमेंट करके ये बताएं कि सर मैं इतना बना के आया हूँ, क्या इतना में मेरा रिजल्ट होगा या नहीं होगा। तो आप लोग फटाफट कमेंट कीजिएगा कि सर मैं इतना बना के आया हूँ, इतना मेरा सही हुआ, इतना गलत हुआ है, तो आप लोग ज़रूर कमेंट कीजिएगा। अब दोस्तों बात करते हैं ट्रेड टेस्ट में क्या होने वाला है। दोस्तों ट्रेड टेस्ट में जो है जिस भी पोस्ट पे आप भरे होंगे, कुकमैन में सर्टिफिकेट खोजा जा रहा है दोस्तों, उसमें जो है आपका बीस नंबर का ट्रेड टेस्ट होगा दोस्तों। इसमें भी जो है आपको अगर एक साल का सर्टिफिकेट है तो आपको एक नंबर मिलेगा, दो साल का है तो दो नंबर मिलेगा, तीन साल का है तो तीन नंबर मिलेगा, चार साल का है तो चार नंबर मिलेगा, पाँच साल का है तो पाँच नंबर मिलेगा। इस प्रकार से जितना साल का आपका सर्टिफिकेट होगा उस पर भी आपका ट्रेड टेस्ट में आपका नंबर मिलने वाला है। दोस्तों ट्रेड टेस्ट में जो है आपका बीस नंबर का ट्रेड टेस्ट होगा, उसमें से जो है दोस्तों अगर आप आठ नंबर दस नंबर अगर आप ले आते हैं तो आप ट्रेड टेस्ट में भी क्वालिफाई हो जाइएगा, ठीक है।
चलिए, उम्मीद करता हूँ दोस्तों कि आपको ये वीडियो अच्छा लगा होगा दोस्तों। अगर अच्छा लगा तो आप लोग चैनल को ज़रूर subscribe कर लीजिएगा और बेल आइकन ज़रूर दबा लीजिएगा दोस्तों, और दोस्तों को शेयर करना ना भूलें। चलिए दोस्तों, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में अपडेट के साथ।